जैसे हम लोग पढ़ते हैं, लिखते हैं, बातें करते हैं बड़ी बड़ी कि डिजिटल इंडिया, ऐसा इंडिया, वैसा इंडिया, लेकिन गांव में आओ तो हालत वैसी ही है पहले की तरह, बद से बदतर। ये जो चीज़ें चलती आ रही हैं, प्रथाएं, उनको तोड़िए और वोट बेचना बंद करिए, अपना भविष्य बेचना बंद करिए। पैसा अगर और दारू की बोतल इतनी ज़रूरी है तो आप रख लें बेशक, लेकिन वोट उसी को दें जिसको आपको लगता है कि कुछ काम करेगा। आज की डेट में आपकी सोच और आपकी शिक्षा ही काम आती है। ये कास्ट वास्ट में कुछ नहीं रखा है या धर्म में, तो इस पे राजनीति ना करें और ना होने दें। तेज़ कैंडिडेट्स हैं, मुझसे उम्र में बड़े हैं, सो एक्सपीरियंस होगा उनको लाइफ का ज़्यादा मुझसे, मगर आ, मुझे लगता है कि जो नई एक सोच है मेरी, जो मैंने बाहर पढ़ाई करी तो उसमें मुझे कई चीज़ें सीखने को, देखने को मिली, जो और एक कुछ नए आइडियाज़ हैं, नई स्कीम्स हैं मेरे पास, वो चीज़ें मैं नया कर सकती हूँ जो शायद उनकी सोच वहाँ तक ना जाए मेरे ख़याल से। तो मुझे लगता है कि मैं उम्र में छोटी हूँ, लेकिन आ, मेरे पास एक जोश, एक जज्बा है जो शायद उनमें ना हो, तो इसलिए मैं बेटर कर सकती हूँ उनसे।
अब B A B com B S C और एम ए, एम कॉम करें विश्व की सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी इग्नू से। सॉल्ड असाइनमेंट और गाइड बुक्स प्राप्त करें। संपर्क करें Mahakal computers, DAV college gate के सामने, siwan.
नमस्कार, हमें रोहित स्वागत करते हैं Matchbox पर। अक्सर वह Matchbox पर मुखिया प्रत्याशी, मुखिया लोग के पत्नी के और बहुत तरह के इंटरव्यू देखत हम। आज एगो बहुत अलग तरीके के वीडियो रउआ दिखाए जाल बानी। दाद देवे के पड़ी एगो siwan के बेटी कह सकतानी कि हिम्मत करके एगो पंचायत चुनाव लड़तानी। यहाँ के एजुकेटेड बानी और का सोच के यहाँ के चुनाव लड़तानी, आज हम जाने का प्रयास करें। काहे कि siwan जिले में ऐसा पहिलका एगो कैंडिडेट बानी जन खुद अपना दम पर, अपना बलबूता पर पंचायत के विकास करे खातिर आज यहाँ के आयल बानी। सबसे पहले तो अपन परिचय हम जाने के चाहेम।
जी, मेरा नाम खुशी सिंह है, मेरी उम्र ट्वेंटी वन एज और मैं यहाँ पकड़ी पंचायत से मुखिया प्रत्याशी के लिए चुनाव लड़ रही हूँ।
मतलब रउआ का सोचनी का एक कि हमरा गांव चले के चाही और गांव का विकास करे के चाही, ई रउआ मन में कब जागल कि हमरा विकास करे के चाहिए, हम अपना पंचायत के आगे बढ़ा के बढ़ाए के चाही?
आ, मैं यहाँ आती रहती थी बीच बीच में, जैसे मैं पढ़ती तो बाहर हूँ, लेकिन मैं आती रहती थी यहाँ पे और देखती रहती थी कि चुनाव का टाइम चल रहा है, पापा तैयारी कर रहे हैं और लोग हैं जो उनको पसंद कर रहे हैं, गरीब लोग, उनको लग रहा है कि हाँ कोई काम करे अब उनके लिए। तो ये सब चीज़ें देखकर आ, मैं भी उनसे बात बात करती रहती थी कि जो भी मेरे आइडियाज़ थे, व्यूज़ थे कुछ नया करने का, तो मैं उनसे शेयर करती रहती थी। तो उन्होंने मुझे एक बार अचानक से बोला कि मैं कर रहा हूँ तो अगर तुम्हारे पास बेटर आइडियाज़ हैं, और इसी साल मेरी ट्वेंटी वन एज कंप्लीट भी हुई थी, तो उन्होंने कहा कि अगर मुझसे अच्छा तुम कर, कर सकती हो तो तुम्हें ही खड़ा करके खुद बैठ जाता हूँ तो अच्छा रिस्पॉन्स मिलेगा। तब मेरे दिमाग में आया कि हाँ, जो भी मैं पढ़ाई करती हूँ वहाँ पे, जैसे हम लोग पढ़ते हैं, लिखते हैं, बातें करते हैं बड़ी बड़ी कि डिजिटल इंडिया, ऐसा इंडिया, वैसा इंडिया, लेकिन गांव में आओ तो हालत वैसी ही है पहले की तरह, बद से बदतर। तो यहाँ कुछ बदलाव नहीं हो रहा है। तो जब हमें एक नॉलेज है कि कैसे काम हो सकता है और क्या काम हो सकता है और गलत हाथों के लोग में वो गलत लोगों के हाथ में वो चीज़ें हैं तो हम उनसे लेकर बेहतर काम कर सकते हैं। तो मैंने सोचा कि मुझे करना चाहिए इस बार एक बार कोशिश।
एगो लड़की खातिर बड़ा डिफिकल्ट होला कि गांव के अक्सर लड़की देखल जाला कि उ खाना बनाए में या पारिवारिक चीज़ में ही रह जाला लोग।
जी।
राउर दिमाग में का जागल कि गांव के बेहतर करे के बाटे और रउआ हौसला के हम दाद देवे के चाहेम कि एगो रउआ लड़की होके इतना मतलब कि सामने आइल बानी। अक्सर लड़की खातिर बड़ा स्ट्रगल होला कि सामने आकर बड़े बड़े लोग से बतियावल, जनता से कॉन्फ्रेंस कइल, बहुत तरह के चीज़ होला।
जी, मेरे लिए भी इज़ी नहीं था क्योंकि मैंने सोचा पहले बहुत समझा, फिर उसके बाद जब मैं खड़ी हुई तो काफ़ी लोगों से मुझे अच्छा रिस्पॉन्स मिला, लेकिन कुछ लोग वैसे ही मुझे मिले बातें बनाने वाले कि लड़की को क्या ज़रूरत पड़ गई उठने की या इनको क्या ज़रूरत पड़ गई उठाने की। खैर मुझे उन चीज़ों से कोई फ़र्क नहीं पड़ा कि अ, लोग क्या कह रहे हैं या लोग क्या कहेंगे। मुझे ये पता है कि जो भी शिक्षित या पढ़े लिखे लोग हैं और जो इन चीज़ों को समझते हैं वो मुझे अच्छा रिस्पॉन्स दे रहे हैं, सपोर्ट कर रहे हैं। बाकी अ, लोगों का तो काम है कहना, जो जलते हैं वो कहते हैं। और स्ट्रगल हाँ सबके लिए होता है, मेरे लिए भी था। और अ, लेकिन मैंने ये स्टेप इसलिए लिया क्योंकि मुझे पता है कि गांव में ऐसी कई लड़कियां होती हैं जिनको अभी भी ना पढ़ने को मिलता है ज़्यादा आगे, ना हायर स्टडीज़, ना उनको लोग सपना भी नहीं देखने देते कि तुम्हें बनना है, ताने मारते हैं कि अरे ये क्या करेंगी, जज बनेंगी, कलेक्टर बनेंगी, इनकी तो शादी होनी है। तो उन चीज़ों को मैं ख़त्म करने के लिए मुझे लगा अगर मैं खड़ी होंगी, अगर मैं हिम्मत करूँगी तो काफ़ी लोगों को मुझसे हिम्मत मिलेगी, तो इसलिए मैंने ये डिसाइड किया इस बार।
रउआ सोच सकत नहीं कितना बढ़न रउआ काम करत जा रहल बानी, काहे कि रउआ एगो सोच से बहुत बड़ा परिवर्तन आए वाला बा, बहुत बड़ा क्रांति आए वाला बा। काहे कि युवा पीढ़ी आज जौन देखल जाता कि आगे बढ़त ताटे और स्पेशली लड़की लोग के सरकार भी देखल जाता कि अ, बहुत सारा चीज़ के अ, अ, योजना में लाए के भी प्रयास करती है। हर मुद्दा का बाटे, मन पकड़ी पंचायत के स्पेशल का मुद्दा लेकर रउआ खातिर आयल बानी?
मेरा मुद्दा है अ, पहले तो मेरा मेन मुद्दा ये रहेगा युवा पीढ़ी के लिए उनको आगे बढ़ाना और दूसरा नारी सशक्त सशक्तिकरण, विमेन एम्पावरमेंट। तो मुझे उनके लिए कुछ काम करना है लड़कियों के लिए, क्योंकि मैं देख रही हूँ वो जो सालों से चीज़ें चली आ रही हैं आज भी उनमें कोई परिवर्तन नहीं है, उनकी शिक्षा में भी नहीं है या उनको लोग आगे आज भी नहीं बढ़ाना चाहते हैं। मेरी बात तो खैर मैंने तो पढ़ाई की या मेरे पापा सपोर्टिव थे, लेकिन हर किसी के घर वाले वैसे नहीं हैं यहाँ पे। तो उनके लिए मैं सबसे पहला काम उनके लिए करना चाहूँगी, उनको एक हिम्मत देना चाहूँगी कि आप भी मुझसे इंस्पायर हों। अगर मैं यहाँ बैठ सकती हूँ तो आप भी बैठ सकते हैं, आप भी वो चीज़ कर सकते हैं, कुछ मुश्किल नहीं है।
रउआ से पूछ पूछे के चाहते हैं कि पॉसिबिलिटी बा रउआ परिवर्तन ला सकत नहीं, काहे कि गांव में अक्सर देखल जाला कि बहुत कम एजुकेटेड लोग होला और समझाए में कन्विंस करे में अक्सर मतलब कि बड़ा दिक्कत होला और स्पेशली पंचायत चुनाव के अगर बात करी तो दारू मीट शराब के अक्सर जिक्र होला, तो रउआ कैसे परिवर्तन ला सकतानी?
जी, मुश्किल तो बहुत है क्योंकि यहाँ पे ऐसा नहीं कि पढ़े लिखे लोग नहीं हैं हैं, मगर यहाँ पे कुछ चीज़ों का ज़्यादा महत्व दिया जाता है, जैसे कि पैसा, शराब, कपड़ा, लास्ट में कोई भी आया ख़रीद के चला गया। हैं वो कुछ चीज़ें, उनको उसको चेंज करना भी एक बहुत डिफ़िकल्ट टास्क है, इतना इजी नहीं है लोगों को समझाना या उनको बताना कि उनके वोट की क्या कीमत है और वो क्या लगा देते हैं, पाँच सौ हज़ार रुपये के लिए अपना पाँच साल का विकास बेच देते हैं वो। लेकिन हाँ, मैं कोशिश कर रही हूँ, मैं करती रहूँगी क्योंकि मुझे लगता है कि बदलाव एक ही इंसान को शुरुआत करनी पड़ती है, तो वो शुरुआत मैंने की है और मुझे लगता है कि नेक्स्ट टाइम से काफ़ी अच्छे अच्छे कैंडिडेट्स और काफ़ी अच्छे सोच के साथ लोग आएंगे और मुझसे इन्फ्लुएंस हो रहे हैं और होंगे।
रउआ एगो विचारधारा के शुरुआत कइले बानी, हम एगो बात कहतनी कि एक चीज से विचारधारा के शुरुआत होला। आज रउआ पकड़ी पंचायत के राजनीति के पलट के रख देले बानी कि आज 21 साल के लड़की ओकर हिम्मत के दाद देवे के पड़ी कि siwan के बेटी के कि चुनाव लड़तिया और बहुत सारा कैंडिडेट बोलो, स्पेशली पकड़ी पंचायत की बात करें तेईस गो जना कैंडिडेट वालो तेईस जना कैंडिडेट से अपने आप के कैसे बेटर मानता नहीं?
तेईस कैंडिडेट्स हैं, मुझसे उम्र में बड़े हैं, सो एक्सपीरियंस होगा उनको लाइफ का ज़्यादा मुझसे, मगर आ, मुझे लगता है कि जो नई एक सोच है मेरी, जो मैंने बाहर पढ़ाई करी तो उसमें मुझे कई चीज़ें सीखने को देखने को मिली जो और एक कुछ नए आइडियाज़ हैं, नई स्कीम्स हैं मेरे पास, वो चीज़ें मैं नया कर सकती हूँ जो शायद उनकी सोच वहाँ तक ना जाए मेरे ख़याल से। तो मुझे लगता है कि मैं उम्र में छोटी हूँ लेकिन आ, मेरे पास एक जोश, एक जज्बा है जो शायद उनमें ना हो, तो इसलिए मैं बेटर कर सकती हूँ उनसे।
जनता ई जाने के चाहती है कि रउआ लगे स्कीम का बा, मुद्दा का बा, काहे कि बहुत लोग जाने के प्रयास करते कि खुशी सिंह आखिर एगो लड़की पकड़ी पंचायत में का मैनिफेस्टो लेके आवती है कि विकास हो पाई।
विकास होगा क्योंकि आ, मेरे बहुत सारे मुद्दे हैं। पहले तो मुझे सबसे जो मेरा मेन फोकस होगा वो सड़क बनवाने पे, सबसे पहला काम, क्योंकि जब आप ट्रैवल ही नहीं कर पाएंगे, जैसे मैं भी जाती आती हूँ तो मुझे बहुत प्रॉब्लम होती है, रास्ते में इतने रोड ख़राब हैं, किसी का भी एक्सीडेंट हो सकता है। फिर मुद्दे होंगे नाला बनवाना ज़रूरी है, फिर उसके बाद पानी हर घर तक पहुँचना ज़रूरी है जो मेरे घर में भी नहीं आता। फिर उसके बाद शिक्षा, स्कूल में जाना, टीचर्स को देखना कैसे पढ़ा रहे हैं नहीं पढ़ा रहे हैं, बच्चों को बुक्स प्रोवाइड हो रही हैं, टीचर्स टाइम से आते भी हैं पढ़ाते भी हैं या बस टाइम पास करके सैलरी लेके चले जाते हैं। फिर हॉस्पिटल्स में जाना, वहाँ की क्या हालत है, साफ़ सफाई भी है या गंदगी रहती है, दवाइयाँ हैं लोगों को मिल पा रही हैं या अच्छी एक चिकित्सा मिल पा रही है या नहीं, फिर उसके लिए काम करना। तो मैं मुझे मतलब मेरा ये है कि मुझे ग्राउंड लेवल पे जाके सब कुछ खुद देखना है, खुद आजमाना है और फिर उसमें बदलाव लाना है।
एगो बात होला कि अब तोरा और नॉमिनेशन हो गइल बा, अब चिन्ह भी मिले वाला बाटे, जनता के बीच जाए तो जनता से का कहे वाला बानी कि मैं अकेले लड़की बानी, हमरा कितना सपोर्ट मिली, जनता के बीच का बोले के चाहतानी?
हम्म। चिन्ह बहुत इम्पोर्टेंट चीज़ है, उनको दिखा के पहले तो उनको समझाना, क्योंकि तेईस लोग हैं तो उनमें हो सकता है लास्ट में कन्फ्यूजन हो जाए उनके दिमाग में। पहले तो मैं उनको अपना साइन सिंबल एंड तक क्लियर करूँगी, मेन फोकस वही होना चाहिए, क्योंकि कई बार ऐसा होता है जो लोग थोड़े समझ नहीं पाते, कुछ और बटन दबा दिया है कुछ, क्योंकि शायद इस बार ईवीएम मशीन है तो उस पर मेरा फोकस होगा। और उनको कन्विंस करने की रही बात तो आ, मैं उनको ये बताऊंगी कि जो आप लोग पाँच सौ हज़ार रुपये के लिए या दारू की बोतल के लिए अपना एक वोट बेच देते हैं, वो आप बहुत ही उसकी कम कीमत लगा देते हैं। पाँच साल में आपको कई तरह के विकास देखने को मिल सकते हैं और उससे आपका जो जीवन का एक तरीका होगा रहने का और आसपास का जो एनवायरनमेंट होगा, आपके बच्चों को अच्छी शिक्षा मिलेगी, आपको एक अच्छा फ्यूचर मिल सकता है, एक आपका तरी रहने का पूरा और और चीज़ों को देखने का नज़रिया चेंज हो जाएगा। तो आप अपने बच्चों का भविष्य, अपना अच्छा एक भविष्य सिर्फ कुछ रुपयों के लिए ना बेच दें। आपका वोट बहुत कीमती है, आप उसको आप अगर वो एक कीमती वोट एक अच्छे कैंडिडेट को देंगे तो आपके लिए बहुत काम कर सकता है, जिसका लाभ आप हमेशा उठाएंगे और पाँच सालों तक उठाएंगे। फिर उसके बाद जो आएगा आप उसको दीजिए, फिर वो अच्छा विकास करेगा। एक बार आप वोट बेच देंगे और पाँच साल तक कोई चेंज नहीं आएगा तो उसमें गलती आपकी, आप वहीं के वहीं रह जाएंगे, कभी आगे नहीं बढ़ पाएंगे। तो ये सब बातें मुझे उनको घर घर जा जा के समझानी पड़ेंगी। मेहनत तो लगेगी मगर करना तो पड़ेगा।
जैसे कि हम बात करतनी कि पंचायत चुनाव में जातिगत भावना काफ़ी ज़्यादा हावी होला, बैकवर्ड फॉरवर्ड के बहुत ज़्यादा राजनीति होला।
जी।
तो रउआ अइले से का विचारधारा परिवर्तन है, का बैकवर्ड फॉरवर्ड के जौन राजनीति बा, का उ लोग समझी कि बैकवर्ड फॉरवर्ड के ना देख के खुशी सिंह जैसन एजुकेटेड लड़की के आज वोट देवल जा कैसे कि पंचायत के विकास होको।
हम्म। बैकवर्ड फॉरवर्ड का आ, पहली चीज़ तो ये मेरे अंदर नहीं है। मैं इस चीज़ के एकदम सख्त खिलाफ़ हूँ कि किसी की जाति देख के उसको जज करना या जो चीज़ें पहले से चली, जो प्रथाएं चली आ रही हैं, हम लोग उनको नहीं मानते, क्योंकि आ, जब हम शिक्षित होते हैं तो हमें यही सब चीज़ें सिखाई जाती हैं कि किसी के साथ भेदभाव नहीं करना चाहिए या वैसी सोच नहीं लानी चाहिए। मेरे घर में खुद अगर मैं अपने पापा को देखूं तो अभी तक उन्हीं का था कि वो इलेक्शन लड़ेंगे, तो उनके साथ सारे जितने भी लोग हैं इस टाइम पे सब बैकवर्ड कास्ट के हैं, कोई हमारी कास्ट का नहीं है। तो हम लोगों के, हम लोग साथ उठते बैठते हैं, खाते पीते हैं, तो हमारे अंदर वो भावना नहीं है क्योंकि हम उस चीज़ को समझते हैं। तो ये चीज़ें हम लोगों को समझाना चाहते हैं कि आज की डेट में आपकी सोच और आपकी शिक्षा ही काम आती है, ये कास्ट वास्ट में कुछ नहीं रखा है या धर्म में, तो इस पे राजनीति ना करें और ना होने दें।
खुशी सिंह जी, हमें याद पड़ला कि सिंहवाहिनी पंचायत रउआ देखत हूँ कि रितु जायसवाल एगो मुखिया बाड़ी, वहाँ के राष्ट्रपति पुरस्कार भी मिल चुकल बाटे।
जी।
तो का रउआ पंचायत में अगर मुखिया बना तनी तो राष्ट्रपति पुरस्कार से और पंचायत जानल जाई?
अब वो तो डिपेंड करेगा कि मतलब पाँच साल बाद अगर आ, मुझे जैसे कि आ, मैं मुझे विश्वास है कि मैं काम करूँगी अच्छा तो अगर मैं आ, इस लेवल का काम करती हूँ अगर लोगों को लगता है कि हाँ मैंने अच्छा काम किया तो शायद वो मिल भी सकता है लेकिन मैं मुझे लालच नहीं है कि मुझे पुरस्कार मिले या नहीं। मेरा बस मेन मुद्दा है कि मैं लोगों के लिए काम करूँ और अगर लोगों ने सपोर्ट किया तो मैं आगे और भी चीज़ों के लिए इलेक्शन में ट्राई कर सकती हूँ।
एगो लड़की खातिर बहुत मुश्किल होला कि चुनाव रउआ लड़तानी तो आए वाला फ्यूचर में अगर बाहर जाते तो टीका टिप्पणी भी सुने के मिल सकत हटे तो अपने आप के कैसे माइंड के मेकअप कइले बनी कैसे जवाब देवे के बा?
जी। जी, मुझे लग मुझे नहीं लगता कि हर जगह हमें जवाब देना ज़रूरी होता है क्योंकि मैं शुरुआत से ही बहुत कुछ सुनती आ रही हूँ अपने घर में ही बाहर का तो छोड़ दीजिए कि लड़कियाँ ये लड़कियाँ ऐसे लड़कियाँ वैसे। मैंने कभी किसी के बात पे ध्यान नहीं दिया जो मुझे करना है मैं कर रही हूँ। आज भी बहुत लोग बोलते हैं लेकिन मैं सुनती हूँ और इधर से निकाल देती हूँ। तो आप जो कर रहे हैं आप वो करते रहिए। वो आ, लोगों को होती है जलन होती है आपके आगे बढ़ने से वो बोलते रहेंगे लेकिन एक आ, एक दिन आएगा जब वही लोग आपको अप्रिशिएट भी करेंगे जब आप अच्छी रैंक पे पहुंच जाएंगे। तो मेरा मानना है आपको अपना काम करते रहना चाहिए बाकी दुनिया क्या बोलती है नहीं बोलती है उससे फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए।
एगो विचारधारा के लड़ाई होला एगो विरासत के लड़ाई होला तो रर विचारधारा के लड़ाई है कि विरासत के लड़ाई है
विचारधारा की लड़ाई है।
इंटरव्यू लंबा ना खींचम सन आखिरी सवाल कि Matchbox के जरिए अपना पंचायत के रउआ- जनता के रउआ का संदेश देवे के चाहतनी
संदेश यही होगा कि अब जाग जाइए नहीं तो फिर आप हमेशा यहीं कहीं रह जाएंगे। जो चीज़ें चलती आ रही हैं प्रथाएं उनको तोड़िए और वोट बेचना बंद करिए अपना भविष्य बेचना बंद करिए। पैसा अगर और दारू की बोतल इतनी ज़रूरी है तो आप रख लें बेशक लेकिन वोट उसी को दें जिसको आपको लगता है कि कुछ काम करेगा क्योंकि आपके लिए बहुत सारी चीज़ें गवर्नमेंट प्रोवाइड कराती है लेकिन आपको नहीं मिल पाती तो उसमें गलती आपकी है उस नेता की नहीं है क्योंकि आप खुद इतने लालची होते हैं कुछ चीज़ों के लिए कि आप गलत जगह वोट दे आते हैं। सिर्फ ये देखकर कि मेरी कास्ट का है या मुझे पैसा दे दिया मुझे सामान दे दिया तो इन चीज़ों को आपको यहीं ख़त्म करना होगा और एक बदलाव लाने के लिए आपको साथ देना पड़ेगा। तो मैं आपसे यही अपील करूँगी कि मुझे सपोर्ट करें और ज़्यादा से ज़्यादा वोटों से मुझे जिताएं।
चलिए Matchbox टीम से मिलकर रउआ कैसन लागल
जी मुझे अच्छा लगा अच्छा एक्सपीरियंस था आपकी जो आपने जो मुझे पहले ही बताया कि आपको मेरा रिस्पॉन्स अच्छा लगा या जो भी आपने देखा फिर आप आए तो मुझे अच्छी लगी ये चीज़ें एक पॉजिटिव वाइब एक मुझे भी मोटिवेशन मिला कि हाँ चलो आपने सुना और फिर आपने अप्रोच किया तो मुझे अच्छी लगी ये चीज़ आप लोगों की।
ई बतकूचन कैसन लागल रउआ कमेंट बॉक्स पर लिख के जरूर बताई और हो सके वीडियो के बहुत ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करी चलिए नमस्कार।